Hello everyone, class 10th English की क्वेश्चन बैंक का पैसेज टू समझते हैं। यहाँ पर पैसेज टू जो दिया गया है उसको पहले समझ लें, फिर उस पर बेस्ड जो क्वेश्चन है वो करते हैं। इससे आपको प्रैक्टिस हो जाएगी कि किस तरीके से पैसेजेस सॉल्व किए जाते हैं। फर्स्ट में ये दिया हुआ है, Emperor Ashoka was one of the earliest Indian monarch who planted shady trees on roads and in public places. तो सबसे पहले ये जो एम्परर अशोका थे उन्होंने ही ये शेडी ट्रीज को प्लांट किया था। The Mughals to realise the necessity of shades on the roads which the constructed. Mughals लोगों को भी लगा कि जो रोड्स उन्होंने बनाई हैं उन रोड पे छाया की आवश्यकता है। But there was no conscious planning, लेकिन इसकी कोई अच्छे से प्लानिंग नहीं की गई। उससे क्या हुआ, peepal, banyan and pakur trees were indiscriminately mixed with neem, tamarind and mahuas. मतलब कुछ प्लानिंग करके हम लगाते हैं कि ये वाले पेड़ एक साथ लगाएँगे, ये एक साथ लगाएँगे, तो ऐसे नहीं लगाए गए। तो क्या हुआ उसका परिणाम कि पीपल, बरगद, पकूर और ये सारे जो पेड़ हैं ये नीम, इमली, महुआ इनके साथ में बीच बीच में मिला के लगा दिए गए कहीं भी। It was only in Kashmir that they showed some preference for planning and planted magnificent avenues of chinar along the bank of river Jhelum. सिर्फ कश्मीर में ही उन्होंने प्लानिंग में कुछ प्राथमिकता दिखाई और उन्होंने ये जो झेलम नदी है उसके किनारे पर जो चिनार के पेड़ लगाए हैं वो बड़ी तरकीब से लगाए हैं, बहुत ही प्लानिंग से। और which can be seen at their best at Ghansabad and Mattan on the way to Pahalgam. तो जब हम रास्ते में जाते हैं ना तो ये चिनार के वृक्ष एक साथ एक जैसे लाइन में लगे हुए बड़े खूबसूरत लगते हैं। A plantation for a national, state and district highways is urgently needed. एक प्लांटेशन प्लान की हमारे यहाँ ज़रूरत है। आ, हमारा चाहे राष्ट्र हो, देश हो या फिर ज़िले का हाईवे हो, सबके लिए हमको एक प्लान की ज़रूरत है। At present our roads are planted by the P W D engineers. अभी जो हमारी सड़कें हैं वो पी डब्ल्यू डी इंजीनियर्स के द्वारा बनाई जाती हैं। Who are ignorant of trees, तो उनको सड़कों से मतलब है, उनको पेड़ के बारे में कोई ज़्यादा ज्ञान नहीं है। Ultimately the planning of new trees and replacement of dead trees is left to gardener alone who plant any tree which comes handy. अब इसका परिणाम ये होता है कि नया पेड़ लगाना या पुराने पेड़ को हटाने का काम केवल एक माली का अकेले का हो जाता है और वो क्या करता है कि जो पेड़ उसके हाथ में आता है वो उसको लगा देता है। The result has been unfortunate, और इसका परिणाम बड़ा बुरा हुआ। And our road side avenues have become mixture of odd trees.
इससे जो हमारी सड़क का दृश्य है वो बिल्कुल विषम वृक्षों से भर गया। विषम यानी कि कभी जिस तरीके से बताया ना, कभी इमली है तो कभी नीम है तो कभी महुआ है, एक साथ एक जैसे वे पेड़ लगाए जाते एक क्रम से या प्लानिंग से, तो वो बड़े खूबसूरत लगते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, हु प्लांटेड शेडी ट्रीज। हम ये लाइन को देखते हैं कि पैसेज में आखिर ये लाइन कहाँ दी हुई है। ये ये पहली ही लाइन दी हुई है पैसेज में और उसका आंसर है अशोका, क्योंकि ये पहली लाइन में दिया हुआ है। ये shady trees on roads and in public places, ये दिया हुआ था लाइन और उससे हमने आंसर निकाला है Ashoka. Mughals planted the magnificent avenues of Chinar in, तो मुगल्स ने कहाँ पर प्लांट किए हैं इसके मैग्निफिसेंट एवेन्यूज़ ऑफ चिनार, ये देखिए तो कश्मीर में है, ये लिखा हुआ है। It was only in Kashmir, इसलिए हमारा आंसर जो आएगा वो आएगा कश्मीर। Who was Ashoka, तो ये भी पहली ही लाइन में लिखा हुआ है, अर्लीस्ट इंडियन मोनार्क, तो ये आंसर आपका आ जाएगा। Which plants were planted along the bank of river Jhelum, ये भी लिखा हुआ है कि कौन से प्लांट लगाए गए, तो ये इस सेकंड वाले जो हमने अंडरलाइन किया है उसी में लिखा हुआ है कि ये चिनार के थे। At present our road side roads are planted by, हमारी प्लांट जो रोड है वहाँ पर प्लांटेशन अभी कौन करता है, तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है एट प्रेजेंट, ये पी डब्ल्यू डी इंजीनियर्स ये लिखा हुआ है, इसलिए हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा पी डब्ल्यू डी। ओके, तो ये आपका यहाँ पर सेकंड पैसेज कंप्लीट होता है। Okay, thank you students.